नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अदानी एनर्जी सॉल्यूशन कंपनी के बारे में। देखिए, कंपनी के इस वीडियो में हम फाइनेंशियल्स डिस्कस करेंगे और फंडामेंटल्स कंपनी के यहाँ पे बारीकी से हम जानने की कोशिश करेंगे, ये रिजल्ट्स कैसे आ चुके हैं, इसका भी यहाँ पे इन फ्यूचर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म क्या चीज़ें रह सकती है, वो भी इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, अदानी एनर्जी सॉल्यूशन में हमें ये देखने को मिल रहा है कि स्टॉक काफ़ी टाइम से एक बड़े कंसोलिडेशन में हमें जाते हुए नज़र आ चुका है। अब दो परसेंट की यहाँ पर आज हालांकि तेज़ी भी बनी है, मॉर्निंग के टाइम स्टॉक दो परसेंट गिरता भी है। अब बहुत सारे लोग यहाँ पर एग्जिट भी लेते हैं। क्यों लेते हैं? क्योंकि बहुत सारे लोग शॉर्ट टर्म भी होते हैं, तो बहुत सारे लोग यहाँ पे डर भी जाते हैं कि कहीं ये स्टॉक बुरी तरीके से क्रैश ना हो जाए। बट ओवरऑल अगेन स्टॉक में रिकवरी आती है, मार्केट भी आपका रिकवर करता है। adani group के stock, Adani enterprises, Adani port jump करते तो उनके पीछे पीछे इसमें भी हमें जंप देखने को मिल जाता है। अब देखिए, यहाँ पर कंपनी का लॉन्ग टर्म बिजनेस कैसा है, लॉन्ग टर्म ग्रोथ कैसी है, वो भी हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, अदानी एनर्जी सॉल्यूशन कंपनी करती क्या है, सबसे पहले ये समझना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। और adani group में दोस्तों यहाँ पर नॉर्मली मेरा व्यू यही रहता है कि इनका जो ये ग्रुप है ये लॉन्ग टर्म बिजनेस के हिसाब के ऊपर टिका हुआ है। मतलब अभी के टाइम इनके जो बिजनेस है वो सेटअप हो रहे हैं, इसकी वजह से इनका जो पी रेशियो भी हाई है, इनकी वैल्यूएशन भी हाई रहती है। इनके जैसे भी सोलर पैनल का बिजनेस है, अब इसमें क्या कर रहे हैं कि ग्रीन एनर्जी का बिजनेस है, इसमें सोलर प्लेट लगाते हैं, तो इनका अभी के टाइम प्लांट लग रहे हैं, आने वाले टाइम में इन फ्यूचर रेवेन्यू इंक्रीज हो सकता है। अदानी टोटल गैस का बिजनेस अभी हो रहा है, तो वो आने वाले टाइम में अपना रेवेन्यू इंक्रीज करके पीई ड्रॉप कर सकता है, जैसे हमें Adani Power में देखने को मिला। ADANI transmission का क्या हो रहा है दोस्तों, ये अपने ट्रांसमिशन लाइन लगा रहा है, आने वाले टाइम में रेवेन्यू इंक्रीज होकर पी रेशियो ड्रॉप हो सकता है। तो ये कंपनी क्या करती है, ये कंपनी दोस्तों ट्रांसमिशन लाइन में लगी हुई है। जो भी आपके बिजली के खंभे तार वगैरह होते हैं, ये कंपनी यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग करती है और पावर सप्लाई का यहाँ पे काम करती है। कंपनी यहाँ पे स्मार्ट मीटरिंग का भी वर्क करती है, स्मार्ट मीटर का भी दोस्तों यहाँ पे कंपनी बिजनेस करती है, जो कि पूरे इंडिया में यहाँ पर 35% मार्केट शेयर के साथ ये काम करती है। और एनर और ट्रांसमिशन कंपनी में दोस्तों यहाँ पर पूरे भारत की लार्जेस्ट प्राइवेट ट्रांसमिशन कंपनी हमें देखने को मिल रही है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। एक नेगेटिव न्यूज़ इस कंपनी से रिलेटेड ये भी है कि रिसेंटली इनकी जो केनिया की डील हमें होते हुए नजर आई थी, वो डील यहाँ पे कैंसिल हुई। उसका इम्पैक्ट मॉर्निंग के टाइम हमें गिरावट के रूप में देखने को मिला भी था, बट ओवरऑल सारी चीज़ें पॉजिटिव होते हुए नजर आई एंड क्लोजिंग हमें पॉजिटिव में देखने को मिली। अब अगर बात की जाए मार्केट कैप यहाँ पर एक लाख बारह हज़ार करोड़ का हो चुका है। स्टॉक का पी रेशियो अभी के टाइम 76 का हमें देखने को मिलता है। उसी के साथ साथ बुक वैल्यू यहाँ पे 175 की हमें नज़र आ रही है। उसी के साथ साथ यहाँ पर R O C R O E company के नॉर्मली बेटर है। अगर आर ओ ई की बात की जाए तो साढ़े आठ परसेंट की है, आर ओ सी यहाँ पे कंपनी के नाइन परसेंट की हमें देखने को मिल रही है। कंपनी की फेस वैल्यू यहाँ पे टेन रुपीज़ है। स्टॉक का पी यहाँ पे थर्टी सेवन का हमें यहाँ पे नज़र आ रहा है। डेट टू इक्विटी रेशियो यहाँ पे वन पॉइंट एट सिक्स है, जो कि कंटिन्यू गिरते हुए देखने को मिल रही है। देखिए, कंपनी के जो नंबर्स हैं ना, वो धीरे धीरे करके इंप्रूवमेंट हो रहे हैं। कंपनी अपने आप में वैल्यू बना रही है।
अब हालांकि देखिए, जो लोग शॉर्ट टर्म है, जिन लोगों में पेशेंस नहीं है, जो लोग क्या करते हैं कि मान लो कि हाई पे खरीद के फंस जाते हैं और स्टॉक गिर जाता है, बड़े कंसोलिडेशन में चला जाता है, उनके लिए इन फंडामेंटल्स की कोई वैल्यू नहीं है। बट जो लोग रियली एक वैल्यू इन्वेस्टमेंट करते हैं एंड जो लोग यहाँ पे मान लो कि लो पे बैठे हुए हैं, जिन लोगों का नज़रिया रियली लॉन्ग टर्म होता है, उनके लिए यहाँ पे फंडामेंटल काफ़ी ज़्यादा ये काम आएंगे। अभी के टाइम अगर देखा जाए तो कंपनी के रेवेन्यू कंटिन्यू इंक्रीज हो रहे हैं। 2500 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू था, हर क्वार्टर यहाँ पे इंक्रीज होते होते अभी के टाइम कंपनी का रेवेन्यू 6000 करोड़ का हो चुका है। और ये सारी चीज़ें यहाँ पर कब हुई है, ये सारी चीज़ें नॉर्मली हमें दो साल के अंदर अंदर होते हुए देखने को मिली है। कंपनी का रेवेन्यू डबल से भी ज़्यादा हो चुका है। अब कंपनी के मार्जिन्स बेटर है 28%। अभी देखिए पहले कंपनी के मार्जिन्स कितने थे, 80% के आसपास, अभी तो 42% है। आ, ये मार्जिन्स यहाँ पे इतने ज़्यादा वॉल्टाइल क्यों है, क्योंकि कंपनी क्या कर रही है कि अपने पैसों को अगेन खर्च कर रही है अपने बिजनेस को सेटअप करने के लिए, इसी वजह से इनका मार्जिन नॉर्मली ड्रॉप होता है। तो अभी के टाइम हाई जितना भी पैसा आता है वो सारा यहाँ पे खर्च कर देती है, एक्सपेंस में लगा देती है, अगेन न्यू प्लांट लगा देती है, तो मार्जिन इसके कम हो जाते हैं। और जब सारे प्लांट लग जाएंगे तो उनके जो मार्जिन है वो 70 से 80% रियल मार्जिन हमें देखने को मिल रहे हैं। अभी के टाइम कंपनी का यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इंटरेस्ट इंक्रीज हो रहा है, इस वजह से यहाँ पे मेन पैसा आपका इंटरेस्ट में भी जा रहा है। बट जैसे ही कंपनी अपना डेट कम करेगी तो यहाँ पे डायरेक्टली हमें सारी चीज़ें बेटर देखने को मिलेगी। ये सारा इंटरेस्ट का पैसा कंपनी के प्रॉफिट में ऐड होते हुए देखने को मिलेगा। कंपनी का नेट प्रॉफिट ओवरऑल यहाँ पे अच्छा हो रहा है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर नंबर्स कंपनी के अच्छे आ रहे हैं। यहाँ पे ये माइनस में गया क्योंकि अदर इनकम कंपनी की माइनस में चली गई, और अभी के टाइम ऑल टाइम हाई पे कंपनी ने प्रॉफिट जनरेट किया है, जो कि हमारे लिए बहुत ही अच्छी बात है। अगले क्वार्टर में भी कंपनी इतना ही प्रॉफिट जनरेट कर सकती है, ये मेरा व्यू है। कंपनी कंटिन्यू अच्छा खासा ग्रो कर रही है। अगर आप यहाँ पे चेक करते हैं 2015 के टाइम 131 करोड़ का कंपनी का सेल्स था, अब वही सेल्स 16,000 करोड़ के पार पहुंच चुकी है, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है। अभी के टाइम आपको यहाँ पे मार्जिन देखने को मिलेगा थर्टी परसेंट, पैंतीस परसेंट के आसपास। क्यों? क्योंकि अभी के टाइम जो भी कंपनी के पास पैसा आ रहा है वो अगेन अपने बिजनेस में लगा रही है। न्यू न्यू ट्रा, ट्रांसमिशन लाइन लगाने में कंपनी अपना फंड यूज़ कर रही है। बट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके जो रियल मार्जिन है वो दोस्तों 70 से 80% के है, क्योंकि पहले इनका मार्जिन, पहले ये अपने बिजनेस में इतना फंड यूज़ नहीं करते थे, तो उसी बेसिस पे क्या होता है कि आ, अभी के टाइम बिजनेस में ज़्यादा फंड यूज़ करते तो इनके मार्जिन्स कम है। मेरा व्यू ये है कि आने वाले टाइम में अगर इनके सारे प्लांट्स यहाँ पे लगते हैं तो उसके बाद यहाँ पे numbers of operating profit margin increase हो जाएगा, जिस बेसिस पे कंपनी के प्रॉफिट्स भी बढ़ेंगे और मे बी इन फ्यूचर ये कंपनी डिविडेंड के रूप में भी आ, जा सकती है। ये चीज़ें मुझे नज़र आने वाली है लॉन्ग टर्म पर्पज़ के हिसाब से। कंपनी का प्रॉफिट्स ओवरऑल अच्छा खासा इंक्रीज हो रहा है। अभी के टाइम यहाँ पर 1200 करोड़ के आसपास कंपनी का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। आने वाले टाइम में और बढ़ते हुए नजर आएगा। बाकी देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कंपनी की बैलेंस शीट। बैलेंस शीट में हमें क्या देखने को मिल रहा है, कंपनी का जो रिजर्व है वो इस पर काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर चुका है। अगर आप यहाँ पे चेक करते हैं तो हमें ये दिखेगा कंपनी का रिजर्व 11,500 करोड़ का था, वो यहाँ पर उन्नीस हज़ार सात सौ।
करोड़ का हो चुका है। तो अब यहाँ पे अगर आप कंपनी की बोरोविंग्स चेक करते हैं तो यहाँ पे कितनी थी, थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ और थर्टी नाइन थाउजेंड करोड़ की हुई। और कंपनी के अगर आप एसेट यहाँ पे चेक करते हैं तो फिफ्टी एट थाउजेंड करोड़ के थे, वो यहाँ पे कितने हो चुके हैं, सिक्सटी नाइन थाउजेंड करोड़। अब यहाँ पे जो आपको जो मेन पॉइंट है ना वो आपको इस बैलेंस शीट में देखने को मिलेगा। बैलेंस शीट में क्या दिखेगा वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। मेन पॉइंट दोस्तों आपको ये देखने को मिलेगा कि कंपनी के जो एक्चुअल मार्जिन है वो ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट के आसपास होते हैं। अब यहाँ पर कंपनी के खर्चे इस वजह से हो जाते हैं, इस वजह से मार्जिन आपके नॉर्मली कम रहते हैं। तो अभी के टाइम यहाँ पर जो भी ये खर्चे हुए ये सारे कंपनी न्यू ट्रांसमिशन लाइन लगा रही है, यही चीज़ें कंपनी की बैलेंस शीट में ऐड हो रही है। इसकी वजह से कंपनी की बैलेंस शीट काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो चुकी है। उन्नीस हज़ार करोड़ का रिजर्व है। यहाँ पर कंपनी का जो बैलेंस शीट है उसमें ग्यारह हज़ार करोड़ के एसेट ऐड हुए, बट कंपनी का डेट ओनली फॉर यहाँ पे दो हज़ार करोड़ ही इंक्रीज हुआ है। आने वाले टाइम में जितनी ज़्यादा कंपनी के एसेट बढ़ेंगे उतनी ही ज़्यादा कंपनी की वैल्यू इंक्रीज होगी और लॉन्ग टर्म विजन के हिसाब से मुझे चीज़ें बेटर लग रही है, ये मेरा व्यू है। अभी के टाइम एफ आई वालों का एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट अगेन हमें आते हुए नजर आ चुका है क्यू आई पी के जरिए। डी आई वालों का भी यहाँ पे होल्डिंग ऑल टाइम हाई है। पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे नॉर्मली हमें अभी के टाइम सिक्स परसेंट देखने को मिल रही है, जो कि नॉर्मली ठीक है, अच्छी बात है। आने वाले टाइम में अगर ये होल्डिंग कम होती है तो और भी अच्छी बात देखने को मिलेगी। अब प्रमोटर्स की होल्डिंग सेवेंटी फाइव में भी यहाँ से धीरे धीरे करके हमें होते हुए नजर आ सकती है। देखिए दोस्तों, शॉर्ट टर्म पर्पस के हिसाब से अदानी एनर्जी सॉल्यूशन में नॉर्मली हमें वॉल्टिलिटी नज़र आ सकती है, ये मेरा पर्सनली व्यू है। बट लॉन्ग टर्म विजन के हिसाब से मुझे चीज़ें पॉजिटिव लग रही है। आपका क्या व्यू है वो मेरे साथ जरूर शेयर करिएगा। हालांकि यहाँ पर आ, मेरा दोस्तों कोई बाई एंड सेल रिकमेंडेशन नहीं है। बाई एंड सेल करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर कंसल्ट कीजिएगा। बट शॉर्ट टर्म व्यू के हिसाब से अगर देखा जाए चीज़ें मुझे नॉर्मली पॉजिटिव लग रही है। शॉर्ट टर्म पर्पज़ के हिसाब से वॉल्टिलिटी, वॉल्टिलिटी हमें ज़्यादा देखने को मिलेगी। लॉन्ग टर्म व्यू के हिसाब से मुझे पॉजिटिव लग रहा है। अब लॉन्ग टर्म कितना लॉन्ग टर्म, जब तक कंपनी यहाँ पे बेटर परफॉर्मेंस अपनी बैलेंस शीट मजबूत कर रही है, पी रेशियो जब हमें कम तो होते हुए देखने को मिलेगा तब कंपनी एक अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे नॉर्मली हमें दिखा सकती है, ये मेरा मानना है। और अभी के टाइम कंपनी यहाँ पर बॉटम बना रही है। बॉटम कहाँ पे बना रही है? कंपनी का जो बॉटम है नौ सौ दस रुपये के लेवल्स पे, क्योंकि इस लेवल्स पे यहाँ पे भी जंप किया, यहाँ पे भी जंप किया, तो मे भी इस लेवल से भी हमें जंप देखने को मिल सकता है। हो सकता है मैं गलत निकलूँ, बट उससे पहले अपना रिसर्च भी जरूर कीजिएगा। एंड अभी के टाइम बॉटम बना रहा है तो चीज़ें मेरे हिसाब से पॉजिटिव हमें दिख सकती है, ये मेरा पर्सनली व्यू है। बाकी दोस्तों आपका क्या व्यू है वो मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि यहाँ पर आपका क्या टारगेट है, आप कितना टाइम होल्ड रख सकते हो इस स्टॉक को, वो भी ज़रूर बताइएगा। अभी के टाइम एक बड़ा कंसोलिडेशन हमें देखने को मिल चुका है, तो जो सारी चीज़ें हमें पास्ट में यहाँ पे देखने को मिली थी एंड ये ब्रेकआउट हुआ तो वही सेम चीज़ें यहाँ पे मे भी हमें नज़र आ सकती है। देखिए अभी के टाइम महाराष्ट्र में इलेक्शन होने वाले, तो उस इलेक्शन पे हमारी काफ़ी ज़्यादा नज़र होने वाली है। अगर वहाँ पे चीज़ें सारी पॉजिटिव होती है तो इस स्टॉक के ऊपर भी बड़ा इंपैक्ट हमें पड़ते हुए देखने को मिल सकता है। Thank you. बाकी दोस्तों मेरी तरफ से कोई बाई एंड सेल रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी जरूर कंसल्ट कीजिएगा।